अस्सलाम वालेकुम एस्पिरेंट्स, welcome back. सो पुराने व्यूअर्स जो हैं इस चैनल के उन्हें तो पता है, लेकिन न्यू व्यूअर्स को मैं बताती चलूँ कि हमने CSS MPT यानी जिसे स्क्रीनिंग टेस्ट भी कहते हैं 2024 उसकी प्रिपरेशन स्टार्ट की हुई है। ठीक है, टेस्ट 19 नवंबर को है, अभी हमारे पास टाइम है। हमने जो पार्ट कवर कर लिया है उसमें उर्दू का कंप्लीट पोर्शन है, इस्लामियात का कंप्लीट पोर्शन है जो दोनों ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स के हैं, और उसके बाद इंग्लिश का कंप्लीट पोर्शन जो 50 मार्क्स का है वो हमने कर लिया है। अब बाकी जो चीज़ें हमारी रह गई हैं उसमें जनरल एबिलिटी है जो कि 60 मार्क्स का सबसे इम्पॉर्टेंट पोर्शन है, और इसके अलावा जनरल नॉलेज है। तो अभी ये वाला जो वीक है नेक्स्ट आपको मिलेंगे जनरल एबिलिटी के लेक्चर। अब जनरल एबिलिटी जिसको मैथमेटिक्स भी कहते हैं, 60 मार्क्स का ये है टोटल। ठीक है, मतलब 60 एम सी क्यूज़ इसमें से आते हैं। बाकी अगर हम बात करें इसके सिलेबस की तो इसमें बेसिक अरिथमेटिक है, बेसिक अलजबरा है, बेसिक जियोमेट्री है, लॉजिकल प्रॉब्लम सॉल्विंग और एनालिटिकल एबिलिटीज़ है, और लास्ट मेंटल एबिलिटीज़ हैं। तो जैसे कि आपको पता नज़र आ रहा है कि ये 5 टोटल टॉपिक्स बन रहे हैं, ठीक है, मेन डोमेन्स बन रही हैं, तो हमने 5 लेक्चर्स में ही इसे डिवाइड किया है। ठीक है, तो आज हम जो पहला पोर्शन है बेसिक अरिथमेटिक का, इसको कवर करेंगे। इसी तरह रोज़ आज से नेक्स्ट 5 कंसेक्यूटिव डेज़ 5 लेक्चर्स आएंगे जो कि आपने प्रिपेयर करने हैं। ठीक है, सो बेसिक अरिथमेटिक में फर्दर जो चीज़ें आती हैं वो ये हैं, सबसे पहले बोर्ड मैथ्स, उसके बाद पावर्स आती हैं, नंबर थ्योरी इसके अंडर है, सेट थ्योरी भी आ जाती है, fraction, HCF and LCM, average, percentage, ratio and proportion. ये सारी चीज़ें हमारी बेसिक अरिथमेटिक में आती हैं। तो चलें स्टार्ट करती हैं बोर्ड मास से। बोर्ड मास क्या है? ये बेसिकली मैथमेटिकल ऑपरेशंस के लिए ये एक यूज़ करती हैं बोर्ड मास, एक उसे रिमेंबर करने के लिए बोर्ड मास रूल भी कहा जाता है इसे। तो the mathematical operations like addition, subtraction, multiplication and division are carried out in the following order. मतलब ये इस ऑर्डर में होता है कि सबसे पहले ब्रैकेट को सॉल्व करो, ठीक है, उसके बाद डिवीजन, उसके बाद मल्टीप्लिकेशन, फिर एडिशन, फिर सब्ट्रैक्शन। ठीक है, जैसे बी फॉर ब्रैकेट, ठीक है, ओ फॉर ऑर्डर। ऑर्डर यहाँ पे वैसे पावर्स का ऑर्डर होता है कि पहले कौन सी पावर आनी है, बाद में कौन सी आनी है। उसके बाद जो डी फॉर डिवीजन है हमारे पास, एम फॉर हमारे पास मल्टीप्लिकेशन है, ए फॉर हमारे पास एडिशन है एंड एस फॉर हमारे पास सब्ट्रैक्शन है। ठीक है, ये हमारे पास इस तरह हमने याद रखना है, बॉडमास माइंड में रखना है और ये हो जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखें कि हमें दिया हुआ है two plus two multiply by two, तो हमने क्या किया, टू प्लस टू किया फोर, फोर मल्टीप्लाई बाय टू किया एट आ गया, ऐसे ही है, तो ये हमारा रॉन्ग होगा। ठीक है, हमें क्या करना है कि पहले पहले यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन हो रही है तो पहले हमने मल्टीप्लाई करना है, two multiply by two is equal to four, और उसके बाद एडिशन आ रहा है तो उसके बाद हमने फोर प्लस टू करना है तो हमारे पास सिक्स आएगा जो कि करेक्ट है। ठीक है, इस तरह से ये सॉल्व करना है। उसके बाद एक और एग्जांपल हमें यहाँ पे दी गई है, उस एग्जांपल को हम सॉल्व करते हैं कि two plus three multiply by two divided by two plus five bracket five minus seven. अब यहाँ पे हम ऑर्डर को चेक करते हैं कि सबसे पहले हमने कौन सी चीज़ को सॉल्व करना है। यहाँ पे देखें पहले ब्रैकेट की बात की जा रही है, बी फॉर ब्रैकेट है, तो सबसे पहले हमने सॉल्व भी करना है ब्रैकेट को। हमने फाइव माइनस सेवन किया तो हमारे पास माइनस टू आ गया। ठीक है, माइनस क्योंकि बड़ी वैल्यू के साथ माइनस था, five minus seven is equal to minus two. ठीक है, तो हम इसको अब ब्रैकेट तो ख़त्म होगी, ब्रैकेट वाला पोर्शन सॉल्व हो गया, लेकिन ब्रैकेट के बाहर जब प्लस है तो प्लस माइनस माइनस आ जाएगा। ये हमने इसे सिंप्लीफाई कर लिया। उसके बाद यहाँ पे चेक करें, ओ ऑर्डर पावर है यहाँ पे नहीं है, ऑर्डर वाला काम नहीं है। उसके बाद डी है, डिवीजन, डिवीजन देखते हैं, डिवीजन है इसमें, बिल्कुल है, टू डिवाइडेड बाय टू आ रहा है। तो अब हमने क्या सॉल्व करना है, डिवीजन को। तो टू डिवाइडेड बाय टू जब हमने किया तो आंसर हमारे पास वन आ जाएगा। टू अंदर रखें, टू से इसे डिवाइड करें तो टू वन ज़ार टू सिंपली। ठीक है, तो हमारे पास वन आ गया। अब उसके बाद ये हमारे पास two plus three multiply by one minus two आ गया। अब देखिए डी के बाद क्या है, एम, यानी मल्टीप्लिकेशन। तो क्या मल्टीप्लाई यहाँ पे हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है, थ्री मल्टीप्लाई बाय वन है। ठीक है, तो हमने जब थ्री मल्टीप्लाई बाय वन किया तो हमारे पास क्या आंसर आएगा, थ्री, थ्री वन ज़ार थ्री। ठीक है, तो two plus three minus two आ गया। अब इसको हम देखते हैं कि एम के बाद ए है, यानी मल्टीप्लिकेशन के बाद एडिशन होता है, तो एडिशन का कुछ है यहाँ पे, बिल्कुल है, टू प्लस थ्री है। जब टू प्लस थ्री किया तो हमारे पास फाइव आ जाएगा। ठीक है, two plus three five, minus two साथ वैसे ही। तो अब लास्ट स्टेप क्या होगा सब्ट्रैक्शन का, तो five minus two would be three, तो हमारे पास आंसर आ गया थ्री। इस तरह से आपने ये बॉडमास जो है, ये रूल आपने याद रखना है, माइंड में रखना है, इसी सीक्वेंस में हमेशा सॉल्व करना है और इसमें से आपको एमसीक्यूज लाजमी आएगा। ठीक है, जैसे ये एग्जांपल है, इस तरह के क्वेश्चन गिवन होगा और ऑप्शंस होंगे कि इसका राइट आंसर क्या है। ठीक है, तो ये सीक्वेंस आपने लाजमी याद करना है। उसके बाद सेकंड जो हमारे पास पार्ट है वो है पावर्स का।
पावर्स क्या होती हैं बेसिकली, कोई भी वैल्यू है ए है, उसके ऊपर इस तरह से जो साइन शो होता है ये होता है पावर का, ठीक है, कि उसको उतने टाइम्स मल्टीप्लाई करना है। अगर देखो टू की पावर टू है तो हमने टू को टू टाइम्स मल्टीप्लाई करना है कि टू मल्टीप्लाई बाय टू, ठीक है, फोर आ जाएगा। टू की पावर अगर हमारे पास थ्री होती है तो टू को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करना होता है, two multiply by two multiply by two, ठीक है। इस तरह से पावर को हम सॉल्व करते हैं, ये होती है पावर। अब यहाँ पे कौन से रूल्स हैं इनको मैं आपको बता देती हूँ कि in multiplication when bases are same, जब हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं बेस सेम है तो पावर को क्या करना है, ऐड करना है। रिपीट करती हूँ, जब बेस सेम है मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो पावर को ऐड करना है। जैसे यहाँ पे ए की एक्स की पावर ए डॉट, यानी डॉट मल्टीप्लिकेशन का ही साइन होता है, याद रखिएगा, डॉट एक्स की पावर बी, ठीक है, बेस सेम है तो हम क्या कर देंगे कि x की पावर a plus B. इसी तरह से x की पावर टू है और x की पावर फाइव है, दरमियान में डॉट है यानी मल्टीप्लाई है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा x की पावर टू प्लस फाइव और two plus five is equal to seven, तो x की पावर सेवन आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब दूसरे रूल की बात करें कि when there is power on a power of any variable, यानी एक वेरिएबल के ऊपर दोबारा पावर है, एक पावर के ऊपर पावर है, then powers of variable are simply multiplied, तो पावर को हमने सिंपली मल्टीप्लाई कर देना है। जैसे यहाँ पे देखें x की पावर a, उस ब्रैकेट के बाद उसकी पावर b है, तो हम सिंपली उनको मल्टीप्लाई कर देंगे कि x की पावर ए बी। अगर हम नंबर फॉर्म में देखें तो x की पावर टू उसकी पावर थ्री है, तो x की पावर को हम सिंपली मल्टीप्लाई जब करेंगे तो थ्री टू ज़ार सिक्स, तो हमारे पास x की पावर सिक्स आ जाएगा, ठीक है। अब लास्ट रूल है when variable is moved from numerator to denominator और from denominator to numerator nominator, signs of power are changed. मतलब यह न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर का कंसेप्ट ये होता है, मैं आपको नेक्स्ट में देख बताती हूँ। ये देखें, ये जो हो गया डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर, अगर यहाँ से ऊपर जाएगी वैल्यू साइन तब भी चेंज होगा, जब ऊपर से नीचे आएगी कोई भी वैल्यू तब भी साइन चेंज होगा, ठीक है। आ, जैसे हम यहाँ पे इसे देखते हैं ये क्या बात कर रहा है कि अगर यहाँ पे हमारे पास है x की power a divided by y की पावर b, ठीक है। अगर हम y की पावर b को ऊपर लेके जाना चाह रहे हैं तो हमारे पास यहाँ पे देखें क्या आ गया है, y की power minus b, sign change हुआ है, अगर प्लस है तो माइनस हो जाएगा, अगर माइनस साइन हो तो वो प्लस हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए x की पावर a है, इसको जब नीचे लेके गए तो हमारे पास x की पावर माइनस ए आ गई, ठीक है। समझ आई इस बात की, फाइन।
उसके बाद यहाँ पे देखिए एक और यहाँ पे बताई गई बात कि x की पावर फोर डिवाइडेड बाय x की पावर थ्री। अब इसको अगर हमने मल्टीप्लाई में चेंज करना है तो x की पावर माइनस थ्री हो जाएगी। कैसे? मतलब ये पावर ऊपर चली जाएगी, जब ये पावर ऊपर जाएगी तो इसका पहले प्लस थ्री था तो फिर माइनस थ्री हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद सॉल्व करना उनको वैसे ही है कि बेस उनकी सेम है तो हम फोर प्लस माइनस थ्री मतलब फोर माइनस थ्री आ जाएगा। तो फोर माइनस थ्री हमारे पास क्या होता है, वन होते हैं, तो x की पावर वन, x की पावर वन x ही होगा ना, तो इस तरह से ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे भी देखें कि the value of root is one by two. हमेशा जो रूट की वैल्यू होती है वो वन बाई टू होती है, यानी जहाँ पे भी सिर्फ ये रूट आ जाए तो उसकी पावर होगी वन बाई टू, और जहाँ पे रूट के यहाँ पे इस तरह से थ्री आ जाए तो उसकी पावर होगी वन बाई फोर, और जहाँ पे रूट की पावर यहाँ पे यह वन बाई थ्री ये वैल्यू होगी, ठीक है। और यहाँ पे अगर फोर आ जाए तो हमारे पास रूट की वैल्यू होगी वन बाई फोर। तो इसी तरह अगर यहाँ पे एन एन कोई भी नंबर आ जाए तो उसकी पावर भी वन बाई एन होगी। यहाँ पे देखें under root x equal to x की power one by two, under root x और साथ में थ्री है यानी क्यूबिक रूट भी इसे कहते हैं, तो इसकी पावर एक्स वन बाई थ्री। उसके बाद x यहाँ पे फोर था तो x की पावर भी वन बाई फोर। तो इसी तरह जनरल में अगर x की यहाँ पे n है तो उस साइड पे x की पावर वन बाई एन, ठीक है। पावर्स का कंसेप्ट कंप्लीट। अब हम करते हैं नंबर थ्योरी को। Number theory, a number system relates quantities and symbols. Number systems क्या करते हैं, हमारे पास क्वांटिटीज़ और सिंबल्स को रिलेट करते हैं। रिलेट क्या करना होता है कि आपस में उनका ताल्लुक बनाना, ठीक है। द बेस और radix of a number system represent the number of digit, ठीक है। जो बेस होती है वो हमें रिप्रेजेंट करता है कि नंबर ऑफ अ डिजिट, उस डिजिट का नंबर क्या है, और basic symbols in that particular number system, और उस नंबर सिस्टम में जो बेसिक सिंबल्स हैं उन सबको रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। Decimal is a base ten numeral system. Decimal क्या होती है, उसकी बेस होती है टेन। हमेशा डेसिमल की बेस टेन न्यूमरल सिस्टम होता है और उसकी बेस टेन होती है। तो इसका मतलब ये हुआ, this means that the system has ten symbols. इसका मतलब ये हुआ कि इस सिस्टम के दस सिम्बल्स हैं, ठीक है। सिम्बल्स या नंबर्स उन्हें कह सकते हैं। अब वो दस कौन से हैं, इनको हम डिजिट्स भी कहते हैं। पहली बात ये नोट कर लें, ये छोटी छोटी चीज़ें एमसीक्यूज़ में आती हैं तो इनको नोट करते जाएं साथ साथ, ठीक है। These symbols are called digits. In symbols को या इन नंबर्स को डिजिट्स भी कहा जाता है। और जो वो टेन सिम्बल्स हैं नंबर थ्योरी में, डेसिमल न्यूमरल सिस्टम में, वो हमारे पास कौन से हैं, वन टू ज़ीरो, ज़ीरो से नाइन हम बल्कि कहेंगे, zero one two three four five six seven eight nine, ठीक है। तो decimal number system in mathematics, positional numeral system employing ten as the base and requiring ten different numerals. मतलब ज़्यादातर जो नंबर सिस्टम में जो हमारे पास बेस यूज़ होती है वो टेन होती है, यानी हम टेन न्यूमरल सिस्टम यूज़ करते हैं, यानी डेसिमल नंबर सिस्टम यूज़ करते हैं, ठीक है। समझ आए इस चीज़ की। अब टाइप्स ऑफ नंबर्स की अगर हम बात करें, नंबर्स की भी कुछ टाइप्स होती हैं, कौन कौन सी होती हैं वन बाय वन देखते हैं। पहला है रियल नंबर। अब रियल नंबर क्या है? ये real number comprise the full spectrum of number, मतलब कंप्लीट स्पेक्ट्रम, पूरी जो हदूद है ना नंबर की वो पूरी इसमें आ जाती है, पूरा दायरा कार जो नंबर जितने भी हैं वो सारे जो हैं वो रियल नंबर्स हैं, ठीक है। They can take on any form, मतलब वो किसी भी फॉर्म में हो सकती हैं, ठीक है। Either they are fractions, as a whole number, decimal points, no decimal points, किसी भी तरह से हों, ठीक है, पॉइंट में हो, बटे में हो, फ्रैक्शन में हो, फ्रैक्शन बटा उर्दू में कहते हैं, ठीक है, उसमें हो, होल नंबर्स हों, जैसे भी हों, वो सारे हमारे पास रियल नंबर्स होंगे। तो the full range of real numbers include decimal that can go on forever and ever without end, यानी ये नंबर सिस्टम में अनलिमिटेड नंबर्स होते हैं, मतलब जितने भी डेसिमल्स जितने भी आप सोच सकते हो वो सारे रियल नंबर्स हैं, ठीक है। एग्जाम्पल यहाँ पे कुछ दे दी, eight, x, two, three by five etcetera. और इनको डिनोट कैसे किया जाता है? इनको डिनोट किया जाता है आर से, ठीक है। ये रियल नंबर्स हो गए। अब नेचुरल नंबर की बात करें तो वो नंबर जो नेचुरली आते हैं, ठीक है, कुदरती तौर पर जो आते हैं, ठीक है, और इनकी काउंटिंग स्टार्ट होती है वन से। ये वन से फर्दर अनलिमिटेड तक जाते हैं, लेकिन शुरू वन से होंगे। नम, जो नेचुरल नंबर्स हैं इनमें ज़ीरो नहीं आता। ये चीज़ें कंपैरिजन में आपको याद लाजमी रखनी है, नेचुरल नंबर में ज़ीरो नहीं आता, और इनको रिप्रेजेंट करते हैं एन से। होल नंबर की अगर हम बात करें तो ये नेचुरल नंबर ही होते हैं प्लस ज़ीरो, इसमें ज़ीरो आता है। होल नंबर ज़ीरो से स्टार्ट होकर अनलिमिटेड तक जाते हैं, ठीक है, और इन्फिनिटी तक जाते हैं, और इनको रिप्रेजेंट करते हैं डब्ल्यू से। फाइन। उसके बाद इंटीजर्स की बात करें तो integers incorporate all the qualities of whole number, इनके पास सारी क्वालिटीज़ होती हैं होल नंबर की और उनके ऑपोजिट्स की भी, for additive inverse of the whole numbers. In short अगर मैं आपको बताऊं तो इंटीजर्स में सारे पॉजिटिव और नेगेटिव होल नंबर्स होते हैं, ठीक है, मतलब ज़ीरो से इन्फिनिटी uh, तक प्लस में भी ज़ीरो वन टू थ्री, और ज़ीरो से इन्फिनिटी तक माइनस में भी minus one minus two minus three minus four and up to so on, ठीक है। और इनको डिनोट किया जाता है जेड से या आई से। फाइन, इंटीजर को जेड आई दोनों से डिनोट करते हैं। उसके बाद रैशनल नंबर्स की बात करें तो सारे वो नंबर जो पी बाई क्यू फॉर्म में हो, all numbers of the form P by Q where P and Q are integers, जहाँ पे पी और क्यू इंटीजर्स हैं, ठीक है, यानी वो प्लस में भी हो सकते हैं माइनस भी में भी हो सकते हैं, और क्यू कभी भी ज़ीरो नहीं होगा, यानी जिस वैल्यू से डिवाइड हो रहा है वो ज़ीरो नहीं होना चाहिए, तो इन्हें कहते हैं rational numbers. For example four.
यहाँ पे फोर डिवाइडेड बाय वन है for sure, three divided by four है, ज़ीरो है, ये सारे हमारे पास रैशनल नंबर्स हैं। इरेशनल नंबर्स की अगर हम बात करें तो irrational numbers are the opposite of opposites of rational numbers, यानी इरेशनल नंबर जो हैं ये ऑपोजिट हैं बिल्कुल रैशनल नंबर के, ठीक है। तो irrational number can not be written as a fraction, इसे हम फ्रैक्शन में नहीं लिख सकते, ठीक है। और इनकी जो डेसिमल वैल्यूज़ होती हैं वो इरेशनल नंबर की, वो मैं इसका पॉइंट आगे है for irrational number never end, वो कभी भी एंड नहीं होती, and do not have a repeating pattern in them, ठीक है। यानी इसमें फ्रैक्शनल फॉर्म जो है, जैसे हमने पीछे रैशनल की बात की तो फ्रैक्शन फॉर्म में तो होते हैं, लेकिन जब उन्हें हम डिवाइड करते हैं तो पॉइंट के बाद वो किसी न किसी वैल्यू के बाद जाके एंड भी हो जाते हैं, और दूसरा उनमें कोई ना कोई पैटर्न भी बन जाता है। अब जो इरेशनल होते हैं इसमें ना तो वैल्यू एंड होती है पॉइंट के बाद और ना ही कोई पैटर्न बनता है। इसमें डिफरेंट एग्जाम्पल्स हैं लाइक पाई, ठीक है, जिसकी वैल्यू हमारे पास कभी भी एंड नहीं होती है, और उसके बाद ये under root seven, under root five, two plus under root two, pi, ये सारी इसकी एग्जाम्पल्स हैं। इवन नंबर की बात करें तो इवन नंबर वो नंबर होते हैं is one that can be divided evenly by two leaving no remainder. Even number ऐसे नंबर होते हैं जो दो पे डिवाइड हो जाएं और उनका कोई भी रिमाइंडर ना बचे, जैसे फोर, सिक्स, एट, यानी सिंपली जो टू के टेबल में आते हों वो इवन नंबर्स हैं। उसके बाद odd number is the one that does not divide evenly by two, जो टू से डिवाइड ना हो पाए, ठीक है, और अगर हम टू से डिवाइड करें तो उसका कोई ना कोई रिमाइंडर बच जाए, जैसे ही हमारे पास यहाँ पे है वन, थ्री, फाइव, सेवन। उसके बाद prime number, prime number is a number which can be divided only by one and itself. ऐसा नंबर जो सिर्फ वन और खुद पे डिवाइड हो वो प्राइम नंबर कहलाता है, ठीक है। इसके सिर्फ दो फैक्टर्स होते हैं, कौन कौन से, एक वन होता है और दूसरा वो खुद, जैसे two, three, seven, eleven, thirteen, seventeen etcetera are prime numbers, ठीक है। उसके बाद composite numbers, a composite number is a number which can be divided evenly, मतलब जिसको पूरी तरह से डिवाइड किया जा सके। यहाँ पे इवन और इसमें फ़र्क ये है कि ये शर्त यहाँ पे नहीं है कि टू पे ही डिवाइड करना है, कोई भी नंबर उस पर, किसी भी नंबर से वो उसी तरह डिवाइड हो रहा है तो वो कंपोजिट नंबर है, ठीक है। इसमें कुछ एडिशनल फैक्टर्स भी होंगे और इसका अपना तो वो फैक्टर हो गई होगा। जैसे यहाँ पे फोर, सिक्स, एट, नाइन, टेन है, टेन फाइव पे डिवाइड हो रहा है, टू पे डिवाइड हो रहा है, नाइन थ्री पे डिवाइड हो रहा है, सिक्स टू पे भी है, थ्री पे भी है, इस तरह से, ठीक है। उसके बाद को प्राइम्स और रिलेटिवली प्राइम नंबर्स। अब पेयर ऑफ नंबर्स, ऐसे नंबर्स की पेयर, पेयर कहती हैं जोड़े को, not having any common factors other than one और माइनस वन, जिनका कोई भी कॉमन फैक्टर वन या माइनस वन के अलावा ना हो, ठीक है, तो उन्हें कहते हैं co-primes और alternatively their greatest common factor is one और माइनस वन का ग्रेटेस्ट कॉमन फैक्टर वन या माइनस वन ही हो तो उसे कहते हैं को प्राइम्स या रिलेटिवली प्राइम नंबर्स। जैसे कि पंद्रह और अट्ठाईस आर को प्राइम्स, मतलब fifteen and twenty eight are co primes. कैसे? Because the factors of fifteen, fifteen के अगर फैक्टर्स की बात करें तो ये वन पे डिवाइड होता है, थ्री पे होता है, फाइव पे होता है, फिफ्टीन पे होता है। फैक्टर्स का मतलब यही होता है कि ये किस किस पे डिवाइड होता है। इसके ये बन गए ट्वेंटी एट के अगर हम देखें तो वन होता है, two, four, seven, fourteen, twenty eight. अब इनका कॉमन फैक्टर कौन सा है? यहाँ पे ट्वेंटी एट में भी वन है, फिफ्टीन में भी वन है, इसके अलावा तो कोई भी कॉमन नहीं है, तो ये आपस में को प्राइम्स हैं। ठीक है, ट्विन प्राइम्स की बात करें तो a pair of prime numbers that differ by two, जो दो से जिनमें डिफरेंस आ रहा हो, ठीक है, और जो शर्त ये भी है कि दोनों प्राइम नंबर्स ही होने चाहिए। जैसे देखें थ्री फाइव दोनों प्राइम नंबर्स हैं और दो का उनमें डिफरेंस है, फाइव सेवन दोनों प्राइम नंबर और उनमें दो का डिफरेंस भी है, इलेवन थर्टीन दोनों प्राइम नंबर्स और उनमें टू का डिफरेंट डिफरेंस भी है। उसके बाद बात करते हैं सेट थ्योरी की या सेट्स की। हमारा नंबर थ्योरी कंप्लीट हो गया। A set is a collection of well defined distinct objects और सिंबल्स। सेट बेसिकली कलेक्शन को कहते हैं, किसकी? मुख्तलिफ ऑब्जेक्ट्स की या सैम्पल्स की। मैथ में ऑफ कोर्स जो मैथमेटिकल सैम्पल्स होते हैं उनकी बात हो रही है। ठीक है, इंपॉर्टेंट सेट्स की अगर हम बात करें तो जैसे यहाँ पे नेचुरल नंबर एन रिप्रेजेंटेशन और वन से अप टू सो ऑन। उसके बाद होल नंबर का डब्ल्यू से रिप्रेजेंटेशन, ज़ीरो से start up to so on. उसके बाद इंटीजर्स को जेड या मैंने बताया था आई से भी रिप्रेजेंट करते हैं, ये इसमें माइनस वाली वैल्यूज़ भी होंगी और प्लस वाली वैल्यूज़ भी होंगी। उसके बाद प्राइम नंबर्स, उसमें two, three, five, seven, eleven up to so on. Odd numbers, odd number one, three, five, यहाँ पे भी ये भी पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों इंक्लूड होंगे। इसी तरह इवन नंबर ज़ीरो, टू, फोर, सिक्स, इसमें भी पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों होंगे। उसके बाद रैशनल नंबर्स हमारे पास कौन से होते हैं? क्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, पी बाई क्यू, ठीक है। और जहाँ पे पी और क्यू कोई भी हमारे पास इंटीजर्स हैं, जेड रिप्रेजेंट कर रहे हैं ना इंटीजर्स को, और ये ई जो आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है इसका मतलब होता है बिलोंग्स टू, ठीक है, बिलोंग्स टू। और ये वाला जो साइन है इसका मतलब होता है एंड, ठीक है, and Q is not equal to zero, ठीक है। अब यहाँ पे टाइप्स ऑफ सेट मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले है empty set, a set with no element. ऐसा सेट जिसमें कोई भी एलिमेंट ना हो उसको एम्प्टी सेट, वॉइड सेट या नल सेट कहते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है, मैं अगेन रिपीट कर रही हूँ, लाजमी याद रखिएगा। इनको रिप्रेजेंट करते हैं इस तरह से, मतलब खाली ब्रैकेट्स, कर्ली ब्रैकेट्स है, या फिर ये फाई का या इन्फिनिटी का जो साइन होता है इससे।
उसके बाद हमारे पास आ जाता है सिंगलेटन सेट। सिंगलेटन सेट वो सेट होता है जिसमें सिर्फ एक एलिमेंट हो, यानी सिंगल एलिमेंट। फॉर एग्जांपल ये कर्ली ब्रैकेट सिर्फ वन है, ये सिंगलेटन सेट है, ये टू है, ये सिंगलेटन सेट है, ठीक है, ये सिंगलेटन सेट हो गए। उसके बाद subset, a set A is the subset of set B if all the elements of set A, all the elements of set A are present in set B. अगर तमाम एलिमेंट जो सेट ए के हैं वो बी में भी प्रेजेंट हों तो उस टाइम हम कह सकते हैं कि सेट जो ए है वो बी का सबसेट है। सो फॉर एग्जांपल ए में हमारे पास वन टू थ्री फोर है और बी में one two three four seven है। अब यहाँ पे देखें कि बी के वन टू थ्री फोर और ये बी में भी मौजूद हैं, तो हम कह सकते हैं कि ए सबसेट है बी का। उसके बाद proper subset, if B is a proper subset of A then all elements of B are in A but A contains at least one element that is not in B. यहाँ पे बात ये हो रही है कि प्रॉपर सबसेट वो होता है, बी को हम तब कहेंगे प्रॉपर सबसेट ऑफ ए जब बी के सारे जो है एलिमेंट्स उसमें जो हैं वो ए में हों, लेकिन ए में कोई एटलीस्ट एक एलिमेंट ऐसा हो जो कि बी में ना हो। जैसे कि अगर यहाँ पे हम बात करें, ये भी प्रॉपर सबसेट भी इसे हम कह सकते हैं, ठीक है, कि A is proper subset of B. उसके बाद फिनाइट सेट, फिनाइट सेट जिसमें फिनाइट एलिमेंट्स हों, जैसे set of days of week, ठीक है, सेवन ही आएंगे ना, फिनाइट है, उनकी एक कंफर्म हमें लिमिट पता है, ठीक है। इसी तरह days of months, name of months आ जाता है, तो इस तरह से, ठीक है। उसके बाद इनफिनाइट जिनमें इनफिनाइट एलिमेंट्स हों, जैसे set of all real numbers, तो रियल नंबर्स तो अनलिमिटेड है ना, इन्फिनिटी तक जाएंगे, तो इसका कोई भी डिफाइन हमारे पास बाउंड्री नहीं है, तो ये इनफिनाइट है। उसके बाद universal set, set containing all objects elements, ऐसा सेट जो पूरे जो है एलिमेंट्स और ऑब्जेक्ट्स को कंटेन करे and of which all other given sets are subsets, मतलब जिससे बाकी सारे सबसेट बन रहे हैं। तो यूनिवर्सल सेट हमारे पास इसमें सारे जितने भी डिजिट्स, जितने भी इंटीजर्स वगैरह सब इसमें आ जाते हैं। फाइन। नेक्स्ट हमारे पास बेसिक ऑपरेशंस ऑन सेट्स है, तो इसमें यूनियन का एक ऑपरेशन होता है। तो यूनियन ऑफ टू सेट्स हमारे पास किस तरह से ली जाती है, अब देखें एक हमारे पास ए है और बी है, तो इसमें अगर हम ए यूनियन बी हमने फाइंड करना है तो हमने ए के और बी के सारे एलिमेंट्स लिख देने हैं। जैसे यहाँ पे देखें कि वन टू थ्री फोर फाइव ये यूनियन आ गया। इसी तरह अगर हमने इस वाली वैल्यू को लेना है one two three one two four five, तो इसका one two three four five union आ जाएगा। इसके बरक्स अगर हम इंटरसेक्शन की बात करें तो यहाँ पे देखें कि one two three four and one two four five intersection में हमने कॉमन वैल्यू जो दोनों में है वो लिख देनी है। जैसे कॉमन वैल्यू इनमें है वन एंड टू।
इसी तरह इसकी बात करें वन टू थ्री फोर फाइव, इनमें तो कोई कॉमन वैल्यू ही नहीं है, तो हम जो है वो एम्प्टी ब्रैकेट्स लगा देंगे कि इनका कोई भी इंटरसेक्शन नहीं है, ठीक है। उसके बाद डिफरेंस की बात करें तो difference of set A from B, अगर ए का बी से डिफरेंस लेना है इसको डिनोट करते हैं ए माइनस बी, ठीक है। Is the set comprising of element that are included in A, सारे वो एलिमेंट जो ए में तो हों लेकिन बी में ना हों। जैसे हमने सॉरी ए हमारे पास इक्वल है वन टू थ्री के और बी वन टू फोर फाइव। अब हमने देखना है कि ए में ऐसे कौन सा एलिमेंट है जो बी में नहीं है, वो हमारे पास ए माइनस बी होगा। तो यहाँ पे थ्री जो है वो बी में नहीं है, तो ये हमारे पास आंसर आ गया। इसके दूसरा अगर हम देखें कि वन टू थ्री फोर फाइव, तो देखिए वन टू थ्री तीनों ही बी में नहीं है, तो हमारे पास वन टू थ्री आ जाएगा। इसके बरक्स अगर हम बी माइनस ए लेते तो हमारे पास फोर फाइव आंसर आ जाता। तो इससे पता चला कि ए माइनस बी और बी माइनस ए इक्वल नहीं होते हैं। नेक्स्ट कंसेप्ट फ्रैक्शंस। तो fraction is known as a rational number, fractions को रैशनल नंबर्स भी कहा जाता है, ठीक है। जो मैंने आपको बताया था कि पी बाई क्यू की फॉर्म में होते हैं, जहाँ पे पी और क्यू इंटीजर्स हैं और क्यू ज़ीरो के इक्वल नहीं होगा। अब जो लोएस्ट नंबर है यानी जो क्यू है वो डिनोमिनेटर है और जो अपर नंबर है यानी जो पी है वो न्यूमरेटर है। फाइन। उसके बाद हम टाइप्स ऑफ फ्रैक्शन की बात करें तो सबसे पहली है proper fraction. A fraction in which numerator is less than denominator is called a proper fraction. जिसमें न्यूमरेटर यानी जो हमारे पास अपर वैल्यू है वो छोटी हो लोअर वैल्यू से, तो उसे हम कहेंगे कि ये प्रॉपर फ्रैक्शन है। जैसे two by three, five by six, ten by eleven, ठीक है, ये सारे प्रॉपर फ्रैक्शंस हैं। अब इम्प्रॉपर फ्रैक्शन की बात करें तो the fraction in which numerator is greater than the denominator, यानी जिसमें नीचे वाली वैल्यू छोटी हो और ऊपर वाली वैल्यू बड़ी हो तो उसको हम कहते हैं इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। जैसे यहाँ पे देखें कि three by two, six by five, eight by seven, ठीक है। इसके बाद अगर मिक्स्ड फ्रैक्शन की बात करें तो ये composition of fraction and whole number, यानी ये मिक्सचर होता है किस किस का, कंपोजिशन किस किस की हो रही है यहाँ पे, फ्रैक्शन की और होल नंबर की, ठीक है। जैसे यहाँ पे टू वन बाई टू, यहाँ पे ये टू होल नंबर है और वन बाई टू हमारे पास फ्रैक्शन है। इसी तरह three, three by four, five, six by seven, ये मिक्स्ड फ्रैक्शन है। उसके बाद कम्प्लेक्स फ्रैक्शन की बात करें, is that fraction in which numerator और डिनोमिनेटर और बोथ आर फ्रैक्शंस, मतलब जिसमें न्यूमरेटर भी फ्रैक्शन में है डिनोमिनेटर भी फ्रैक्शन में है। जैसे यहाँ पे देखें कि two by three divided by four, तो यहाँ पे जो अपर वैल्यू है वो टू बाई थ्री की फॉर्म में है, यानी वो फ्रैक्शन की फॉर्म में है, ठीक है। इसी तरह से अगर हम इसमें देखें तो three by seven divided by five by six, यानी अपर वैल्यू थ्री बाई सेवन है, लोअर वैल्यू फाइव बाई सिक्स है, दोनों फ्रैक्शन की फॉर्म में है।
इसके बाद अगर बात करें डेसिमल फ्रैक्शन की, तो a fraction whose denominator is ten और इट्स हाईएस्ट पावर, ठीक है, मतलब जिसकी जो हमारे पास डिनोमिनेटर है यानी जो लोअर वैल्यू है वो दस या उसी का कोई मल्टीपल हो, उसी की कोई हायर पावर हो, तो वो डेसिमल फ्रैक्शन है। जैसे seven divided by ten, eleven divided by hundred, twelve divided by thousand, ये हमारे पास डेसिमल फ्रैक्शन हो गए। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट हमारे पास H C F and L C M का है, ठीक है। इनमें कुछ इंपॉर्टेंट पहले पॉइंट्स हैं वो देख लेते हैं कि फैक्टर्स एंड मल्टीपल्स क्या होती हैं। If a number x divides another number y exactly, अगर एक नंबर x है वो दूसरे नंबर y को एग्जैक्टली डिवाइड कर दे, we say that x is a factor of y, तो हम कहते हैं कि x जो है वो फैक्टर है y का, ठीक है। जैसे अगर हम कहें कि जो फाइव और टेन, यानी टेन जो है वो पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है फाइव से, तो हम कहेंगे कि फाइव फैक्टर है टेन का, और also y is called a multiple of x, तो इसको y को जो है मल्टीपल भी कहा जाता है x का, ठीक है। तो यहाँ पे ये x है, ये y है, यहाँ पे x जो है वो टेन का फैक्टर है और जो एक्स वाई है वो x का मल्टीपल है। फाइन। उसके बाद हाईएस्ट कॉमन फैक्टर यानी एच सी एफ की बात करें तो H C F of two और more than two number is greatest number. ये कौन सा होता है? ग्रेटेस्ट नंबर होता है, सबसे बड़ा नंबर होता है। That divides each one of them exactly, जो उन सबको एग्जैक्टली सबको डिवाइड कर दे। एग्जैक्ट डिवाइड करने का मतलब ये होता है कि कोई भी रिमाइंडर ना बचे, ठीक है। By definition the product of common factors only is called H C F, यानी कॉमन फैक्टर्स का जो प्रोडक्ट होता है वो एच सी एफ कहलाता है। और दूसरी तरफ एल सी एम की बात करें, लोएस्ट कॉमन मल्टीपल, ये नाम भी फुल फॉर्म जो है इनकी वो याद रख लीजिएगा। तो the L C M of two और more than two number is the least number, lowest यानी सबसे छोटा number, least number which is exactly divisible by each of them, जो गिवन नंबर है उन सबसे वो डिविजिबल हो। By definition the product of common factors and uncommon factor, जितने भी कॉमन और अनकॉमन फैक्टर्स हैं उनके प्रोडक्ट को एलसीएम कहते हैं। इसके बरक्स एचसीएफ सिर्फ कॉमन फैक्टर्स के प्रोडक्ट को कहते हैं। By common factor we mean a number which divide commonly all given values. If the number is unable to divide any one of the given values it is termed as uncommon factor. Common factor ये होगा कि अगर तीन वैल्यूज़ हैं तो वो तीनों को डिवाइड कर रहा हो, और अगर कोई तीनों को डिवाइड नहीं कर रहा तो वो अनकॉमन फैक्टर है, ठीक है। उसके बाद प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स की बात करें तो वो उनका एचसीएफ और एलसीएम को मल्टीप्लाई करने से प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर आता है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं कि एलसीएम को कैसे कंप्यूट करते हैं और एचसीएफ को कैसे कंप्यूट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं एलसीएम की।
तो इसके दो मेथड्स होते हैं, एक प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड और दूसरा division method. Prime factorization method में सपोज कर लें कि आपने 12, 16 और थर्टीन, 30 का एलसीएम फाइंड करना है। 12 कैसे आएगा? 2 मल्टीप्लाई बाय 2, 2 टू ज़ा 4, 4 मल्टीप्लाई बाय 3 12, ये इसके फैक्टर्स बन गए। 16 कैसे आएगा? 2 टू ज़ा 4, 4 टू ज़ा 8, 8 टू ज़ा 16। इसी तरह 30, 2 मल्टीप्लाई बाय 3, 2 थ्री ज़ा, अ, 6, 6 फाइव ज़ा 30, इनके फैक्टर्स आ गए। अब यहाँ पे देखें कि ये इनके कॉमन फैक्टर, ठीक है, और ये कॉमन फैक्टर है, बाकी जो हैं वो सबको डिवाइड नहीं कर रहे हैं, लेकिन हमने क्या करना है कि इन सबको मल्टीप्लाई करना है। 2 मल्टीप्लाई बाय 2, ठीक है, ये यहाँ पे, आ, ये जो तीन दफ़ा हुआ तो हमने इसे एक दफ़ा लिख लिया, ठीक है, कॉमन था उनमें, 2 आ गया। उसके बाद इन दोनों को हमने जो है वो एक ही कंसिडर कर लिया, 2 आ गया, ठीक है, कॉमन उन दोनों में तो कॉमन है ना। उसके बाद ये दो वैसे ही आ गए। उसके बाद 3 इन दोनों में है तो इसको वन टाइम कंसिडर करेंगे, 3 मल्टीप्लाई बाय 5, तो इनको मल्टीप्लाई करने से 240 हमारा आंसर आता है। फाइन। इसके बाद अगर हमने डिवीजन मेथड से इसी को करना है 12 16 30, कैसे करेंगे? 2 यहाँ पे लिखा हमने, इस तरह से ये लिया डिवीजन मेथड में, इस तरह से आपने है ना इसका जैसे वो एलसीएम हम कॉमनली लेते भी होते हैं ना, तो इस तरह से आपने लेना है कि 2 को मल्टीप्लाई किया, 2 सिक्स आर ट्वेल्व, 2 एट आर सिक्सटीन, 2 फिफ्टीन आर थर्टी। उसके बाद 2 का दोबारा टेबल लिया, टू, अ, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट, फिफ्टीन वैसे का वैसे ही आ गया, ठीक है। उसके बाद थ्री वन ज़ा थ्री, अ, के टेबल में 4 नहीं आता, 5 भी नहीं आता, तो हम इसको सिंपली क्या करेंगे, अब इसका नेक्स्ट स्टेप ये होगा कि इन सबको मल्टीप्लाई करना है। 2 multiply by 2 multiply by 3 multiply by 1 multiply by 4 multiply by 5, तो आंसर आएगा 240। यहाँ पे देखिए कि इसका भी 240 आंसर था, मतलब प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से भी, और ये दूसरा जो डिवीजन मेथड है इससे भी आंसर सेम आया। उसके बाद, अ, बात करें कि एच सी एफ को कैसे कंप्यूट करते हैं। प्राइम फैक्टराइजेशन इसमें भी हो सकती है, अ, पहला मेथड, और दूसरा मेथड हमारे पास जो इसमें आता है वो डिवीजन मेथड है। तो इसमें प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड किस तरह से होता है कि वन, अ, फॉर एग्जांपल हमने 144, 180 और 108 का फैक्टराइजेशन, अ, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड के थ्रू एच सी एफ फाइंड करना है। तो आपने इसी तरह से इसके फैक्टर बनाने हैं, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन को थ्री से, फिर उसको थ्री से, ठीक है। सिक्सटीन को अगर हम थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास फोर्टी एट आता है, या फोर्टी एट को फिर थ्री से करेंगे तो वन फोर्टी फोर आ जाएगा। इसी तरह से ये टू टू थ्री, इसी तरह से ये इनके हमने फैक्टर बनाए हैं, ठीक है। फैक्टर बनाने आपको आना चाहिए, पता चलना चाहिए वो किससे मतलब, मतलब वो डिवाइड हो रहा है ना, तो उसके वही फैक्टर्स होंगे, ठीक है। तो इसको अब हमने क्या किया कि सिर्फ हमने कॉमन का, यहाँ पे याद आया आपको कि कॉमन का प्रोडक्ट होता है, तो यहाँ पे एक तो ये कॉमन आ गया, पहला टू आ गया, एक ये कॉमन आ गया, दूसरा टू आ गया, एक यहाँ से ये थ्री आ गया, ठीक है, और एक यहाँ से थ्री आ गया। फाइन, ये हमारे पास क्या आ गया, आ, ये वाला थ्री नहीं आएगा, ठीक है, ये बाकी थ्री आ गया। तो कॉमन फैक्टर्स आ गए two two three three, two two ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, तो इसका आंसर आ गया थर्टी सिक्स। अब अगर हमने इसे डिवीजन मेथड से करना है तो सिंपली हमने क्या किया कि वन एटी जो सबसे बड़ी वैल्यू है उसको आपने डिवाइड करना है उससे छोटी वैल्यू से। वन एटी को वन फोर्टी फोर से अगर हम डिवाइड करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, वन फोर्टी फोर वन ज़ा थर्टी सिक्स, तो थर्टी सिक्स यहाँ पे आ गया। और इसको अब थर्टी सिक्स को वन फोर्टी फोर पे अगर हम करें तो थर्टी सिक्स फोर ज़ा वन फोर्टी फोर, ठीक है। दूसरी तरफ अगर हम देखें कि वन ज़ीरो एट जो है उसको अब हमने इससे डिवाइड करना है, जो हमारा यहाँ पे जो लास्ट वैल्यू आई है उससे डिवाइड करना है। तो वन ज़ीरो एट को अगर हम थर्टी सिक्स से डिवाइड करें तो वो पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है, ठीक है। जब पूरा पूरा डिवाइड हो गया तो इसका मतलब यही इसका आंसर है। तो इसका एच सी एफ हमारे पास थर्टी सिक्स आ गया। Fine. Next concept is average. अब एवरेज क्या होता है? Average refers to the sum of numbers divided by n। मतलब जितने भी नंबर्स हैं उनको सम करके डिवाइड किया एन से तो वो उनका एवरेज आ गया। इसको मीन एवरेज भी कहते हैं। तो sums of the data divided by the number of atom in the data will give the mean average. मतलब उनका जितना भी सम है उनको सम करके सारे नंबर्स को उनको डिवाइड कर देना है, जितने भी वो डाटा आइटम्स हैं, नंबर ऑफ आइटम्स हैं, तो हमारे पास मीन एवरेज आ जाएगा। The mean average is used, अब किस लिए यूज होता है? Quietly, quite regularly to determine final math marks over a term और सेमेस्टर। मतलब टर्म्स और सेमेस्टर के जब हमने फाइनल मार्क्स कैलकुलेट करने होते हैं तो तब तो ये यूज़ होते ही होते हैं। वैसे भी डेली लाइफ में हम इसे बहुत यूज़ करते हैं। तो average are often used in sports. Sports में देखें बहुत यूज़ होता है, जैसे बैटिंग एवरेज हमारे पास आ रही होती हैं कि उसका मतलब ये होता है कि hits to total number of times at bat, कितनी दफ़ा वो उस पर हिट हुआ है। उसके बाद गैस माइलेज में वहाँ पे जो है एवरेज यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इसी तरह और भी काफ़ी सारी कॉमन लाइफ एग्जांपल हैं जो डेली लाइफ एग्जांपल जो जहाँ पे हम एवरेज को यूज़ करते हैं। इसका formula sum of elements divided by number of elements. अब देखें हमने एवरेज फाइंड करना है थ्री, फाइव और सेवन का। पहले हमने ऊपर लिया sum three plus five plus seven divided by ये कितने हैं, वन टू थ्री, थ्री से डिवाइड कर देना है। Three plus seven plus five plus seven तो हमारे पास क्या आ गया फिफ्टीन। फिफ्टीन को जब हम थ्री पे डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा फाइव। सिंपली ये हमारे पास था एवरेज। इसके बाद परसेंटेज की बात करें तो परसेंटेज क्या है, basically is a ratio of given number with a standard number hundred. Hundred के साथ ये बेसिकली रेशो है एक नंबर की। जैसे अगर ट्वेंटी फाइव परसेंट हमें गिवन है तो इसका मतलब है कि परसेंटेज की जगह हमने लगाना होता है हमेशा वन बाय हंड्रेड। तो ये वैल्यू हुई twenty five multiply by one by hundred, जिसको हम ट्वेंटी फाइव ओवर हंड्रेड भी लिख सकते हैं और ट्वेंटी फाइव रेशो हंड्रेड भी लिख सकते हैं, ठीक है। परसेंटेज का साइन ये होता है, याद रखिएगा।
उसके बाद बेसिक प्रॉब्लम्स की अगर हम बात करें परसेंटेज की, तो वो हमारे पास होती है कि किसी भी गिवन नंबर की परसेंटेज फाइंड करना। दूसरी प्रॉब्लम कि एक्चुअल नंबर फाइंड करना जिसकी परसेंटेज आपको गिवन हो, और तीसरी प्रॉब्लम कि, कि व्हाट परसेंटेज उस गिवन नंबर की, नंबर गिवन है और उसकी कितनी परसेंटेज जो है आ, हमने फाइंड करनी है। तो ये बेसिक प्रॉब्लम्स होती हैं, एमसीक्यूज आ सकता है, ठीक है। तो हमने जो है इसको सॉल्व किस तरह से करते हैं, इस फार्मूले से। ये फार्मूला आपने याद रखना है, आप कोई भी परसेंटेज का क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। A percent of B is C, ठीक है। ए परसेंट का मतलब ये होता है कि ए डिवाइडेड बाय हंड्रेड, ठीक है। और जो ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लाई, उसके बाद B is equal to, is का मतलब होता है इक्वल टू, ठीक है, बी के बाद इक्वल टू, उसके बाद सी है तो सी। तो ये हमारे पास इक्वेशन बनती है कि ए डिवाइडेड बाय हंड्रेड या A percent multiply by B is equal to C. ये वाला हमने पुट करके किसी की भी वैल्यू फाइंड कर लेनी है। जैसे what is, हमें वो कहें कि थ्री परसेंट ऑफ ट्वेंटी, ठीक है। तो हमने इसे सिंपली किस तरह से करना है कि फाइंड करने के लिए यहाँ पे तो लिखा हुआ है कि फिफ्टीन परसेंट मल्टीप्लाई बाय फोर या थ्री परसेंट ऑफ ट्वेंटी हमने फाइंड करना है। तो इसको फाइंड करने के इसी फार्मूले में हमने सिंपली इसे पुट करना है, ठीक है, कि उनका थ्री परसेंट गिवन है, थ्री हम लगाएंगे, साथ परसेंटेज का साइन लगाएंगे। मैं आपको यहाँ पे सॉल्व करके दिखा देती हूँ। थ्री परसेंटेज का मतलब है वन बाय हंड्रेड, ठीक है, ऐसे ही आ गया। ऑफ बी मतलब ऑफ ट्वेंटी हमारे पास multiply by twenty is equal to हमने ये फाइंड करना है, सी मतलब फाइंड करना है, ठीक है। तो ये हंड्रेड जो है ये यहाँ पे एक कैंसिल हो गया, टू वन सा टू फाइव सा, तो हमारे पास क्या हुआ थ्री डिवाइडेड बाय फाइव, ये हमारे पास सी की वैल्यू आ गई, ठीक है। तो इसको फर्दर हम वो रेशो पॉइंट्स की फॉर्म में लिख लेंगे तो वो हमारे पास आंसर आ जाएगा। ये था परसेंटेज। अब हमारे पास रेशो की बात करें, यहाँ पे हमने रेट प्रॉब्लम्स नहीं करनी इसके लिए हम सिर्फ रेशो की बात करेंगे। तो the compose the comparison of quantities with same units का रेशो, मतलब ये क्या होता है कि क्वालिटीज़ का आपस में, क्वांटिटीज़ का सॉरी आपस में कंपैरिजन होता है, मुवाजना करना होता है, ठीक है। रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, ए रेशो बी, ये जो दो डॉट होते हैं, एक ये डॉट एक ये डॉट, ये होता है रेशो का साइन, ठीक है। अब जो ए है यानी जो पहला है उसे कहते हैं एंटीसीडेंट और जो दूसरा है उसे कहते हैं कॉन्सिक्वेंट। क्या कहते हैं, कॉन्सिक्वेंट, ठीक है। ए रेशो बी ये याद रखिएगा कि वो बी रेशो ए के इक्वल नहीं होता, ठीक है। जैसे कि वन रेशो टू है तो वो टू रेशो वन के इक्वल नहीं होगा। अब आपने ये याद रखना है कि रेशो को डिवाइड्स के साइन से भी रिप्लेस किया जा सकता है। जैसे अगर वन रेशो टू है तो इसको हम लिख सकते हैं one divided by two, two ratio one है तो इसको लिख सकते हैं टू डिवाइडेड बाय वन, ठीक है, इस तरह से। तो ये हमारे पास रेशो हुआ। इसकी एग्जांपल की बात करें तो if you have twenty four coins, हमें वो कह रहे हैं कि आपके पास चौबीस कॉइन्स हैं, and ratio of pennies to nickel is, उनकी हमें पेनिस टू निकल्स रेशो बताई हुई है टू रेशो वन है। How many of each type of coin do you have, मतलब कितने आपके पास टोटल कॉइन्स हैं। तो हमने क्या किया, two ratio ones mean three parts of twenty four coins, ठीक है। टू रेशो वन का मतलब ये हुआ कि चौबीस कॉइन्स का जो है वो तीन हिस्से हैं, ठीक है। उसके बाद number of coins in each part, हमने हर पार्ट में नंबर ऑफ कॉइन्स देखे, तो उसको फाइंड करने के लिए सिंपली हम ट्वेंटी फोर को थ्री पे डिवाइड करेंगे तो वो हमारे पास एट आ जाएगा, ठीक है। जैसे कि पेनीज हमारे पास दो है, पहली वैल्यू पेनिस टू निकल का मतलब पहली पेनीज की है, दूसरी निकल्स की है, ठीक है। तो पहली जो है दो हैं, तो उसको टू को हम मल्टीप्लाई कर देंगे इससे एट से, तो एटीन आ सिक्सटीन आ जाएगा, एट टू ज़ा सिक्सटीन। तो हमने सिंपली क्या किया कि निकल्स की अगर वैल्यू फाइंड करनी है तो ये जो वन है, दूसरी टू निकल्स है ना, मतलब निकल्स वैल्यू जो है वो वन है, ठीक है। तो वन को मल्टीप्लाई करेंगे एट से तो हमारे पास उसकी वैल्यू एट आ जाएगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि सोलह कॉइन्स जो हैं वो पेनीज हैं और जो आठ कॉइन्स हैं वो निकल्स हैं। फाइन। प्रपोर्शन प्रॉब्लम्स, ठीक है। प्रपोर्शन क्या है? ये इक्वालिटी है बिटवीन टू रेशोज, दो रेशोज के दरमियान ये इक्वालिटी है। इसका साइन यहाँ पे आप लोग देखें कि ए, ए रेशो बी, ये दरमियान में जो दो दफ़ा ये डॉट्स लगे हुए हैं, दो दफ़ा रेशो का साइन लगा हुआ है, ये है प्रपोर्शन का साइन। उसके बाद है सी रेशो डी। अब यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ए रेशो बी को हम ए डिवाइडेड बाय बी लिख सकते हैं, इसी तरह से जो रेशो का साइन है इसको इक्वल टू का साइन भी लगा सकते हैं और सी रेशो डी इस तरह से आ जाएगा, ठीक है। समझ आए इस चीज़ की आपको? जैसे यहाँ पे देखें कि A ratio B proportion C ratio D, तो हम इसको अगर मल्टीप्लाई फॉर्म में लिखना हो, जैसे मैंने आपको बताया कि अगर इसको हम आ, पहले डिवाइड फॉर्म में कर लेते हैं, A divided by B is equal to C divided by D. अब मल्टीप्लाई फॉर्म में करना है तो ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये आ जाएगा ए डी, ठीक है, और ये बी सी, तो ये हमारे पास ये आ गया। अब एक एग्जांपल सॉल्व कर लेते हैं कि if twelve ratio eighteen proportion x ratio twenty four then find the value of x। हमें x की वैल्यू फाइंड करने का कहा हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये और इस तरह से गिवन है। तो हमने क्या किया, सिंपली क्या करेंगे कि twelve divided by eighteen is equal to x divided by twenty four, ठीक है। अब इनको क्रॉस मल्टीप्लाई करना है तो ये ट्वेल्व मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी फोर आ जाएगा और x मल्टीप्लाई बाय एटीन आ जाएगा। अब x एटीन यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है x के साथ, तो दूसरी तरफ जाके ये क्या होगा, डिवाइड होगा, तो यहाँ पे twelve multiply by twenty four divided by eighteen आ जाएगा। जब इसे हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा sixteen. And that's it for today. हमारा अरिथमेटिक का पोर्शन कंप्लीट हो गया है। आ, बाकी पोर्शंस जो हैं वो इंशाल्लाह।
कल से आपको बाकी सारे लेक्चर्स भी मिलेंगे। और जैसे कि मैंने बताया कि बाकी जो उर्दू, इस्लामियात और इंग्लिश कवर कर चुके हैं, उनके जो लिंक्स हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। और मेरा फ्री व्हाट्सएप का जो प्रिपरेशन ग्रुप है CSS MPT का, वो भी लिंक आपको मिल जाएगा, आप ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you.